फिल्म की शुरुआत में हमें एक ओल्ड लेडी किसी जंगल में जमीन खोदते हुए नजर आती है, जहां उस ओल्ड लेडी को एक सूटकेस बॉक्स मिलता है जिस पर वह कुछ मंत्र पढ़ रही होती है, जिसका राज हमें आगे पता लगेगा। जहां सीन कट होकर हमें एक रेस्टोरेंट में दिखाया जाता है, जहां कुछ फ्रेंड्स ड्रिंक्स एंजॉय कर रहे होते हैं, जिनका नाम शॉन, रिक्की, एरिक, जो फिल्म का हीरो होता है, जहां वो हीरोइन को टाप रहा होता है जिसका नाम इटेन है, जो दोनों का ब्रेकअप हो चुका होता है। रेस्टोरेंट में इटेन की फ्रेंड रिचर्ड और सीसी भी होती है। सीसी जो शुरुआत में हमें ओल्ड लेडी दिखाई गई थी उसी की ग्रैंड डॉटर होती है। तभी वहाँ एक ट्रक चलाते हुए आदमी आता है जो शॉन के पिता होते हैं, जिनका नाम रे होता है, जिनकी पर्सनालिटी गुंडों वाली होती है, जिससे सब डरे सहमे से रहते हैं, खास करके लड़के। यहाँ तक कि शॉन भी अपने पिता से नफरत करता है, क्योंकि जब उसकी माँ प्रेग्नेंट थी तब उसके पिता रे ने उसे छोड़ दिया था। इटेन रे को उसका पार्सल देती है, जिसे लेकर रे ट्रक में जा बैठता है। तभी दो लड़कियों में से एक लड़की नशे की हालत में रे को जानबूझकर पंगा लेती हुई गाली देती है, पर रे उसे इग्नोर कर वहां से चला जाता है। तभी इटेन और उसकी फ्रेंड रिचर्ड रेस्टोरेंट बंद करके अपने अपने रास्ते चले जाते हैं, लेकिन एरिक इटेन का पीछा कर उसे रास्ते के एक ब्रिज पर रुकाकर अपनी रूठी हुई गर्लफ्रेंड इटेन को मनाने की कोशिश कर रहा होता है कि तभी वहाँ रे अपनी ट्रक के साथ आकर एरिक और इटेन से आर्ग्यूमेंट करके अपनी ट्रक ले जा ही रहा होता है कि तभी सामने से आ रही कार से रे के ट्रक से बचकर ब्रिज में फंस जाती है, जिससे देखकर पता लगता है कि ये वही ओल्ड लेडी है जो फिल्म की शुरुआत में हमें दिखाई गई थी, जो सूटकेस के साथ कार में गंभीर हालत में फंसी होती है, जिसे बचाने के लिए रे उस ओल्ड लेडी को कार से बाहर निकालता है। पर ओल्ड लेडी रे को उस सूटकेस के बारे में चेतावनी देकर उस सूटकेस को पानी से बचा के बाहर निकालने की कहती है। जहाँ रे कार में से उस सूटकेस को निकाल ही रहा होता है कि तभी अचानक सूटकेस खुलते ही वहां से जहरीले श्रापित सांप निकलकर रे को काटते हुए पानी में डुबो देते हैं, जिससे एरिक और इटेन बचाने की कोशिश करते हैं पर दोनों भी नाकाम हो जाते हैं, जिससे रे की मौत वही हो जाती है और दूसरी तरफ उस ओल्ड लेडी की भी मौत हो जाती है। कुछ समय बाद पुलिस लेक से रे की लाश निकालती है। वहाँ सीसी भी अपनी दादी की मौत की खबर सुनकर आई होती है, जिससे सुनकर सीसी वहाँ खड़ी पुलिस, एरिक और इटेन से किसी सूटकेस के बारे में पूछती है, पर शेरिफ उसे खाली सूटकेस मिलने की बात कहता है, जिसे सुनकर सीसी समझ जाती है कि सूटकेस में पड़े सांपों ने रे को काटा होगा। सीसी डर के मारे शेरिफ से अपनी दादी के घर जाने की बात कहती है, जहां सीसी अपनी दादी के गले में लगे लॉकेट को निकालती है, जो बुरी शक्तियों से बचाने में मदद करती है। उस लॉकेट को लेकर सीसी वहां से चली जाती है। फिर सीन कट होकर मुर्दा घर में दिखाया जाता है, जहां फोन पर बात कर रहे व्यक्ति को रे की बॉडी से कुछ अजीब अजीब आवाज सुनाई देती है, जिसे चेक करने पर वह आवाज बंद हो जाती है। फिर से वह व्यक्ति फोन पर बातें कर ही रहा होता है कि उसकी नज़र रे की बॉडी पर पड़ती है जो अपनी जगह से गायब हो गई होती है। तभी अचानक रे उस व्यक्ति पर हमला कर मार देता है। यह हमें पता लगता है कि वो सारे सांप रे की बॉडी के अंदर होते हैं। क्यों और कैसे यह हमें आगे पता लगेगा। रे के घर एक पुलिस वाला उसका ट्रक पहुंचाने आया होता है, जहां पर रे उस पुलिस वाले को मारकर उसके सर पर एक सांप का चिन्ह निकाल कर चला जाता है। और दूसरी तरफ रास्ते से जाते टाइम दोनों लड़कियों में से एक लड़की को जोरों से टॉयलेट लगने पर वह रे के घर का टॉयलेट इस्तेमाल करती है, पर इन्हें पता नहीं था कि रे एक चलती फिरती लाश बन चुका है जो इनको भी ठिकाने लगाने वाला था। जो टॉयलेट में गई लड़की को रे चेन सॉ में फंसा कर मारकर लटका देता है, जिसे देखने के लिए उसकी फ्रेंड भी घर के अंदर प्रवेश करती है। ये वही लड़की होती है जो शुरुआत में रे को रेस्टोरेंट में गाली देकर मजाक उड़ा रही थी, जिसे अब रे ने पकड़कर उसके टुकड़े टुकड़े कर मार देता है। अब सीन कट होकर हमें लेक की तरफ दिखाया जाता है, जहां इन सारे दोस्तों के बीच आर्ग्यूमेंट होता है और वहां से गुस्से में दारू के नशे में शॉन निकल जाता है, जिसके पीछे एरिक भी उसे संभालने के लिए चला जाता है। जहां शॉन गुस्से में अपने पिता के घर पहुंचकर वहां तोड़फोड़ करते वक्त उन्हें वहां जमीन के चारों तरफ खून और बॉडी के चिथड़े फंसरे हुए नजर आते हैं, जिसे शॉन वही वॉमिट कर देता है। ये सब देखकर एरिक और शॉन वहां से घबरा कर निकल जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ इटेन, रिचर्ड और रिकी तीनों सीसी को मिलने सीसी के दादी के घर पहुंचते हैं, जहां उन्हें अंदर प्रवेश करते ही एक रिचुअल करती हुए फोटो दिखाई देती है और घर के अंदर वुडू टेम्पल भी। अब यहाँ खुलते हैं असली राज के पत्ते कि सीसी की दादी एक तांत्रिक थी जो वुडू मैजिक करके इंसानों के अंदर की बुरी आत्माओं को इन सांपों के अंदर कैद कर देती थी, जो ये प्रथा उनके पूर्वजों से चली आ रही थी, जो वुडू मैजिक करके सूटकेस के अंदर के सांपों को कैद करके जमीन के नीचे गाड़ देते थे ताकि ये बुरी आत्माएं किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचा सके। जब सीसी की दादी को ये पता लगा कि जहां सूटकेस गड़ा था वहां कभी भी कंस्ट्रक्शन का काम स्टार्ट हो सकता था, इसलिए सीसी की दादी ने उस सूटकेस को बाहर निकाला था ताकि उसके अंदर की बुरी शक्तियां किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सके। लेकिन उस एक्सीडेंट के दौरान सांपों में बसे बुरी आत्माओं ने भी रे की आत्मा को कैद कर उसके बॉडी के अंदर कब्जा करके लोगों को मारना शुरू किया ताकि वह लोगों की आत्माओं को कैद करके रिचुअल परफॉर्म करके ताकतवर हो सके। तभी सीसी सभी दोस्तों को घर से जाने की सलाह देती है, क्योंकि उसे पता था रे उसे मारने के लिए यहाँ आ सकता था, क्योंकि सीसी उसके रास्ते का कांटा थी। क्योंकि सीसी की दादी एक माम्बो यानी एक तांत्रिक थी जो सांपों को कंट्रोल करती थी। इसी दौरान सीसी अपनी दादी की जगह ना ले सके, इसलिए रे सीसी को मारने यहाँ आ सकता था। और सीसी अपनी दादी के लॉकेट के बारे में इटेन को भी बताती है कि ये कोई मामूली लॉकेट नहीं है, बल्कि ये बुरी शक्तियों से भी बचाती है। तभी रिचर्ड और रिकी पुलिस को इन्फॉर्म करने जाने के लिए बाहर निकले ही थे कि उनकी कार उन्हें पलटी हुई नजर आती है, यानी कि रे यहाँ भी पहुंच गया था।
जिसे देखकर डर के मारे रिचर्ड और रिक्की पहली फुर्सत में वापस घर के अंदर जाने ही वाले थे कि रे रिक्की के पैरों पर हथियार से वार कर गिरा देता है, जहां सही सलामत रिचर्ड घर के अंदर पहुंच जाती है, जिसके पीछे रे आकर दरवाजे के अंदर जाने की कोशिश करने लगता है, लेकिन दरवाजे पर वुडू मैजिक किए जाने के कारण वह अंदर प्रवेश नहीं कर सकता था, जिसकी वजह से रे गुस्से में आकर घायल रिक्की का हाथ उखाड़कर उसे दरवाजे पर सांप का निशान बना देता है, जिसकी वजह से रिक्की वही दम तोड़ देता है। तभी वह एरिक और शॉन भी पहुंच जाते हैं, जिसे एटन और सीसी फौरन अंदर बुलाते हैं। अंदर आते ही शॉन को रे खिड़की तोड़कर चैन से खींचते हुए बाहर खींच लेता है और शॉन को भी वही मार देता है। एरिक रे को गोली मारकर शॉन की बॉडी घर ले आता है, लेकिन रे पर गोली का असर बिल्कुल नहीं होता है। अब घर के अंदर सब डरे सहमे से होते हैं, जो रे से कैसे बचा जाए ये सोच ही रहे थे कि सीसी के दिमाग में वोडू मैजिक के जरिए शॉन की बॉडी का इस्तेमाल करके रे को रोक सके, क्योंकि शॉन रे का बेटा होता है, जो इनके बीच खून का रिश्ता होने से शॉन की बॉडी पर मैजिक करने से उसका असर रे पर भी होगा। लेकिन ये मैजिक करके रे को सिर्फ रोका जा सकता था, लेकिन मारा नहीं जा सकता था। तभी रे घर को चैन से बांधकर ट्रक से खींचकर दो टुकड़े कर देता है और घर के अंदर प्रवेश करने लगता है, जिसे रोकने के लिए सीसी शॉन के बॉडी पर चाकू से वार करने लगती है, लेकिन रे पर इसका असर होने के बावजूद भी सीसी को मारने में वह कामयाब हो जाता है और एरिक, रिचर्ड और इटेन सीसी का लॉकेट लेकर वहां से गाड़ी में भागने लगते हैं, जिनका पीछा करते हुए रे रिचर्ड के गले को पकड़ लेता है, जिसके वजह से रिचर्ड दोनों के गाड़ी के बीच फंसे होने के कारण पेड़ की टहनी उसके आर पार हो जाती है और उसकी वही मौत हो जाती है। अब दो ही लोग बचे थे, एरिक और इटे, जो जंगल से होकर भाग रहे थे, जहां दोनों अलग-अलग होकर बिछड़ जाते हैं, जिसकी वजह से रे ने एरिक को भी मार देता है। अब बची ईटे जो भागकर कब्रिस्तान पहुंच गई, जहां उसे एक खुफिया तहखाना मिलता है, जिसके अंदर प्रवेश करते ही उसे ब्लैक मैजिक के रिचुअल जैसी चीजें नजर आती है, जहां उसे कुछ लोगों की लाशें भी दिखती है। तभी वहां ईटेन को रे के आने का एहसास होता है, जिसके कारण वह लाशों के बीच छिप जाती है। रे ने एरिक को मारकर अपने साथ उसकी बॉडी लाया होता है, जो लाशों के बीच फेंककर ब्लैक मैजिक रिचुअल परफॉर्म कर ही रहा होता है कि रे को उन लाशों में से आवाज़ सुनाई आती है, जिसे चेक करने पर वह एरिक होता है, जो मरा नहीं होता है। एरिक इटेन को बचाने के लिए अपना सेक्रीफाइस देता है, जिसे रे एरिक के सिर पर चाकू घुसेड़ कर मार देता है। इटेन जो लाशों के बीच छिपी हुई थी, वो एरिक के सिर से चाकू निकालकर रे के ऊपर हमला कर उसे आग से जलाकर एक बड़े से बेसमेंट में उसके साथ गिर जाती है, जहां इटेन रे को लॉकेट दिखाकर डरा के बेसमेंट में लॉकेट के साथ बंद करके रे का ट्रक लेकर भागने ही वाली थी, लेकिन रे उस पर अचानक हमला कर देता है, जिससे एटेन रे से बचते हुए उसी के ट्रक से रे को ठोककर उसके दो टुकड़े कर मार देती है, जहाँ रे की बॉडी से वही जहरीले सांप निकलते हुए दिखाई देते हैं। और यहाँ होती है फिल्म खत्म।